पाकिस्तान की फिल्म डस्ट्री ने पाकिस्तानी सिनमा भी आजाद हो गया और आजादी से पहले बनने वाली पाकिस्तानी फिल्म शाहिदा जो 1949 में रिलीज हुई दरहकीकत पाकिस्तान की पहली फिल्म थी पाकिस्तानी सिनमा ने गुंगट, फरंगी, तेरियाद जैसी मारूफ फिल्मों समयत दस हजार फिल्में पेश की सिपाही के जिन्दगी मुक्तसर होती है और इंतजार बहुत लंबा पंजाबी सिकाफत में पाकिस्तानी सिनमा ने आठ हजार से ज्यादा फिल्मों पर काम किया जिनमें मुंदरी, हीर रांजा, वारिश शाह और मिर्जा जड़ ज़सी रुमानवी फिल्मों ने शोरहत पाए तोवा तोवा, किन्ना केर्था तुफान चड़िया है पश्तो जबान में सन 1970 में पहली फिल्म यूसुफ खान शेर बानो परदे पर आए अंदाज बागी जोश जैसी फिल्में परदे पर रिलीस हुई और हाल ही में दुख्तर जैसी फिल्म ने पश्तो सिनमा को परवान चड़ाया सिन्धी सिनेमा पाकिस्तान की फिल्म डस्ट्री की दौड में पीछे रहा और सिर्फ दो हजार फिल्में पेश कर सका जिनमें लेला मजनू, हैदर खान और लाडली सरे फहरिस्त हैं सन 1969 से 1977 के दौरानिये को पाकिस्तानी फिल्म इंडस्ट्री का गोल्डन पीरिड कहा किया इस दौर ने संगम और अर्मान जैसी कई रंगीन फिल्मों से मतारिफ करवाया सन 1966 में रिलीज होने वाली फिल्म अर्मान ने अपनी एक खास चाप छोड़ते हुए चॉकलेट हीरो यानि वहीद मुराद को एक मशूर शक्सियत बना दिया और इसी दौर ने पाकिस्तानी सिनेमा में पॉप म्यूजिक को भी जनम दिया को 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 दिना अकेले न जाना हमें छोड़कर तुम तुहारे बिना हम अगर आप जिया उलाक के मार्शला से पहले जाएं तो हमारी फिल्मों के अंदर जो है वो एक तहजीब, कल्चर, रवादारी और चीज़ें सारी जो है अकॉर्डिंग डेट विलियोस जो है वो दिखाई देती थी तक्सीम बंगाल से पहले पाकिस्तान में तीन बड़े प्रोड़क्शन सेंटर्स लाहॉर, कराजी और ढाका मौझूद थे मशर्की पाकिस्तान की अलहदिगी के साथ साथ, फिल्म डस्ट्री को भी बहरान का सामना करना पड़ा फिल्मों की मतारफी नुमाईश पर, टैक्सिस के सخت कानून ने फिल्म डस्ट्री की कमर तोड़ कर रखती सालाना 80 से जएदा बनने वाली फिल्मों की तादाद सिर्फ दो रह गई इन हालात में, मशर्की पाकिस्तान की रूना लैला जैसी, मशहूर बुलुकारा की अलहदिगी ने, फिल्म डस्ट्री को नुक्सान पहुचाया सन 1983 में, वहीद मुराद के इंतकाल ने, पाकिस्तानी सिनमा पर बहुत गहरे असराद छोड़े सबसे ज़्यादा बड़ी वज़ा तो इसकी पाइरेसी थी, क्योंकि पाकिस्तान में पाइरेसी के मतलिक अनफॉचनेड़ी उस वर कोई इतनी ज़ादा वेरनेस नहीं थी और ना लॉक इंपलिमेंटेशन थी, ना गुवर्मेंट की सपोर्ट है, ना आट पूवीज को प्रापर जो रिलैक्सेशन मिलती है, टैकसे से यह रौ मेटीरियल में, तो इस वह से यह डिकलाइन जो है, एक अवामी रौईया जो है, मैं समझता हूँ कि ऐसी फिल्में जो हमारे माशरे में एक तामीरी रोल अदा कर सकती है, उनको एप्रिशेट ना करना, वो मेकर्स के साथ बहुत बढ़ी जाती है, और आगे फिर खौसला नहीं पड़ता, क्योंकि एक फिल्म बनाने के लिए वो जितना सरमाया दरकार होता है, कोई कब तक अपनी गाड़ी बेचेगा, कोई कब तक अपने मकान बेचके ऐसी फिल्में बनाएगा, तो मैं समयता हूँ कि अवामी रौईया जो है, वो भी फिल्म की कामिया भी नकामी या टेंट बनाने में बढ़ा उसका अमल दखल होत मॉस्को फिल्म फैस्टिवल अवार्ड हासिल किया, सन 1990 के आखिर में आने वाली सईद रिजवी की फिल्म, सरकटा इनसान ने पाकिसानी सिनमा में हौरर फिल्मों की बन्याद रखी, सन 1989 में रिलीज होने वाली पंजाबी फिल्म, मॉला जट ने फिल्म इंडस्ट्री में गहमा गहमी का समा पैदा कर दिया, सल्तान राही के डायलॉग्स हर एक की जुबान पर दोहराए जाने लगे और इस किरदार की छाप तारीख में रक्म हो गई, सन 1996 में सुल्तान राही का गतल एक अल्मिया थाबित हुआ, सन 1998 में सेयद नूर की फिल्म चूडियां फिल्म इंडस्ट्री पर एक नई सुब लेकर नमोदार हुई, चूडियां फिल्म ने 18 करोड रुपए कमा कर अपनी काम्याबी का सबूत दिया, चन लोनू प्यार नल दूर बैठा तक दा, अखा विछनी दादा, ओ मार बया बस दा, दिल्यो दमक्ड़दा जान मेरी तददा, यार मेला बाद शाए, उसम जी चागीरदा, देला मेला जारा, दो फामूले हैं, सिनमा वाले हर तरह की फिल्म लगाई, इंक्लूडिंग बॉलिवुड, और फिल्म वाले जएदा तर कॉमेडी बनाएं, और उसके साथ सोचिल इशूस, हमारे अपने उरिजिनल इशूस हैं, उन पर बनाएं तो ये सिर्मा इंडिस्ट्री और फिल्म इंडिस्ट्री दोनों रिवाइव कर सकते हैं. सन 2007 में फिल्म खुदा के लिए रिलीज हुई, जिसने फिल्म इंडिस्ट्री में नाम कमाया, इसकी वज़ए शूरत पाकिस्तान के दोरे हाजिर के मसायल पर मतनाजिया मौजू को जेरे बहस लाना था. और दाउद को क्या दिया? मौसिकी. ऐसी सुरीली आवाज और रागों और साजों पर इतना अबूर के सुर लगाएं तो पहार साथ गाने लगे. दुनिया जहान के परिंदे मधोश होके आवाज की जानिब किचे चले आएं. जुबूर उठा के देखे, ये तक लिखा है किन रागों से और किन साजों पर गाके हजरत दाउद अस्सलात उस्सलाम ने खुदा की हम्दो सना की. सन 2011 में बोल फिल्म ने बैनुल अक्वामी सता पर नाम कमाया. बोल फिल्म में समाजी मसले को जेर बहस लाया गया. मौशरे में बढ़ते हुए अदम बरदाश्ट के रवए, बेडियों का मकाम और गुर्बत को बेहतरीन अंदाज में फिल्माया गया. सन 2013 पाकिस्तानी सीनमा में तरकी की एक नई लहर लेकर उबरा. फिल्म वार ने बॉक्स आफिस पर एक नया रिकॉर्ड बनाया. इस फिल्म में मिलिटरी और खुफी अजंसी के किरदार पर रोशनी डाली वे. मैं हूँ शाहिदा अफ्रीदी भी सीनमा गरों की जीरत बनी. इस फिल्म में मारूफ क्रिकेटर शाहिदा अफ्रीदी के खेल से मतासिर होने वाले एक नौजवान के किरदार को दिखाया गया. जिसको क्रिकेट के दिवानों की दुनिया में बरबूर पजीराई हासिल हुई. हुरर फिल्म सिया ने तकरीबन अड़ाई करोड रुपे कमा कर अपनी तर्स की फिल्मों में एक नुमाया जगा हासिल की. सन 2015 में पाकिस्तान में पहली मरतबा एनिमेटिड फिल्म तीम बहादुर रिलीज हुई. दो बार आसकर अवार्ड हासिल करने वाली डिरेक्टर शर्मीन उबैत की इस फिल्म को खूब पसंद किया गया. तीन बहादुर फिल्म के दूसरे हिस्से को भी बच्चों की दुनिया में शोहरत हासिल हुई. अभी पाकिस्तान फिल्म डेस्टी का रिडवाइवल शुरू हुआ है. और किसी हद तक मैं समझता हूँ कि जो फिल्में जो पांच ये छे फिल्में साल गिरागी थी अभी वो दुबारा कम बैक हुई हैं. और इसमें अभी मेरे खिल जो लास्ट येर की जो मुवीज थी वो मूर दें 25 मुवीज जो हैं पाकिस्तानी फिल्म जो हैं वो रिलीज हुई हैं. और इसी वहाँ से आपने देखा होगा कि जो सैनिमाज हैं की सैनिमाज और मल्टिप्लैक्सर और सिनिप्लैक्सर जो हैं वो भी बनना शुरू हुए हैं जिसकी वहाँ से जो हमारे प्रडूसर्स हजरात हैं वो दुबारा फिल्म में की में आ रहे हैं और मैं देख रहा नेक्स्ट फोर तो फाइव येर्स इंशालला पाकिस्तान फिल्म इंडस्ट्री कमबैक करेगी और बहुत अच्छे तरीके से कमबैक करेगी और हम एक कमपटिशन के महौल में दुबारा आएंगे बिन रोए, होमन जहाँ, जवानी फिर नहीं आनी, रॉंग नंबर, जलेबी, अक्टर इन लॉओ और मालिक जैसी फिल्मों ने पाकिस्तान की फिल्म इंडस्ट्री को फिर से तरक्टी की राह पर गामजन कर दिया प्यार तो कुछ भी नहीं, बस प्यार है, सिर्फ मुझे लगता है, बड़ी बुरी होने वाली मेरे साथ, जब भी मैं पढ़ने में पढ़ता हूँ, जोंसों से कोई यादा नहीं लगता है कुटों से भी बत्तर हलते तुम्हारी इस शादी ने ना, हुशी कहे के कत्रा चूस लिया हमारी सिंदी एक महीना है तेरे पास एक महीना तो बहुत काम है शिरा तू नौ महीने ले दे, बच्चा पहला करके दे दे कर लेगा ना सुना है, काइदे आजम भी अधाकार बनना चाहते है ये तो हद होगी, काइदे आजम को अधाकार बना रहे हैं बड़े वकील के मुझे बना गए, बड़े से बड़ा अधाकार क्या कर से होता है भौकने में और काटने में बहुत फरक होता है पाकिस्तान की फिल्म इंडस्ट्री बतद्रीज जवाल से उरूज की तरफ आ रही है निव आइडियाज और वेल एजुकेटिड अधाकार पाकिस्तानी फिल्म इंडस्ट्री की काम्याबी के लिए कोशा हैं सलीूट फिल्म में हाल ही में सीनमा में अपना जादू बिखेरा फाल ही में पाकिस्तानी सिनमा का रुख, आक्शन और मजाहिया फिल्मों के साथ साथ ड्रामा और अद्बी फिल्मों की तरफ भी जा रहा है जब कोई कहानी मेरे कलम से निकल जाती तो उसका चपना लाजिम हो जाती मंटों के बच्चे को नंगा कर दें इसके अफसानों की तरह इसका दर पर नाप करें किसी को मुझ दिखाने के काबिल न रहे है मीर के जिन्दवी का आहम वाक्या उसकी दीवान नहीं है पाकिस्तानी लोगों के जो उरिजिनल मसाइल है बजाए इसके कलीशे मसाइल हों लाव ट्राइंगल हों शादी बिया के बखेड़े हों उस तरह के मसाइल जिनका हमारे साथ कोई जुड़त नहीं है इनको मौज़ु बनाने की बजाए जो हमारे अपने मसाइल है जैसे द Aryshutगर्दी है जैसे जहेज है जैसे सलाब आते हैं जैसे कारोकारी है जैसे करॉप्षन है इनको मौज़ु बनांके फिल्म में बनाई जाएंगी तो लोग अपने आपको रिलेट कर पाएंगे उन फिल्मों के साथ और लोग ज्यादा जोक दर जोक आएंगे देखने के लिए तो दिस इस दे ओनली वे तो रिवाइव पाकिस्तानी फिल्म इंडस्ट्री और पाकिस्तानी सिनमा इंडस्ट्री ऐस वेल अधिल्स के माता जएभाट को रिल्म है कि साथ कि बहुर को कि सम्त allora किपושते ब apps पांगे सर्क आपको रिल्मों काुल